Hi hello namaste, welcome back to my channel and a very happy new year. तो सबसे पहले cake बनाने की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो cake बनाने से पहले ये आप मैंने डार्क चॉकलेट ले सकती हो। Then इसको आपको डबल बॉइलिंग प्रोसेस में आपको मेल्ट करना है। ये मैंने डायरेक्ट वीडियो स्टार्ट कर दिया क्योंकि मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती थी, इसलिए। तो डबल बॉइलिंग की प्रोसेस से इसको अच्छे से मेल्ट करना है, आपको कंटिन्यूसली इसमें मिक्स करते रहना है। Then आप इसके लिए आप cake बनाने के लिए जो प्रोसेस है ये आपको Easy है एंड थोड़े ही चीज़ें चाहिए होंगे, ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए होंगे। तो मैं ये Video ऐसा फास्ट आपको दिखाने वाली हूँ कि टाइम भी सेव हो और आप देखो भी इजीली। एंड then ये मेल्ट हो चुका है, आप देख सकती हो मेल्ट हो चुका है पूरा। एंड नेक्स्ट प्रोसेस आपको देखते जाइए, वीडियो बीच में कहीं स्किप नहीं कर दीजिएगा। तो अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो ये चॉकलेट पूरी तरह अभी मेल्ट हो चुका है। एंड then आपको 100 ग्राम्स बटर लेना है, जहाँ पे हमने अमूल बटर लिया है। तो ये बटर को हमें अच्छी तरह पहले मिक्स कर लेना है, कोई भी आपके ग्राइंडर की मदद से या ऐसे भी या स्पून की मदद से भी कर सकते हो। Then यहाँ पे पूरी अच्छी तरह जैसी देख रहे हो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए सब, जो भी आप जो भी ले रहे हो सारे इंग्रेडिएंट जो भी मैं बताऊंगी सब रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। Then अभी यहाँ पे शुगर पाउडर लेना है, जो भी शुगर है आपके पास वो मिक्सचर में डाल के आप एज अ पाउडर बना सकती हो, इसके लिए अलग से ख़रीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। वही sugar powder 1 cup sugar powder आपको चाहिए। एंड then फिर अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है, जैसे यहाँ पे कर लिया है। अभी आपको 3 अंडे चाहिए, तो आपको एक एक अंडे डाल के अच्छे से मिक्स करना है, सब साथ में नहीं डालना है। तो क्या होगा, मिक्स अच्छे से नहीं हो पाएगा, तो cake स्पंजी नहीं आ पाएगा, जो आप cake स्मूथ चाहते हो वैसा नहीं हो पाएगा। तो हमें एक एक cake डाल के अच्छे से जो मिक्सचर को ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये आप ग्राइंडर की मदद से जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो उसकी हेल्प से आप अच्छे से मिक्स कर सकते हो। Then second egg भी अभी डाल चुके हैं। एंड then mix करने के बाद एक एक एग डालने के बाद आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है।
Then ये अभी यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो चुका है ना। आप यहाँ पे अभी जो आपने चॉकलेट मेल्ट किया था वो अभी यहाँ पे डाल सकते हो। ने अभी यहाँ पे 1 कप मैदा आपको डालना है। अभी यहाँ पे आपको कोकोआ पाउडर डालना है, 1 कप ही आपको कोकोआ पाउडर डालना है। इससे आपको चॉकलेटी टेस्ट और cake ब्राउन होगा, जो चॉकलेट cake आएगा आपको। एंड then इसमें आपको baking powder 1 teaspoon baking powder डालना है। Then 1 teaspoon आपको कॉफ़ी पाउडर भी लेना है। आप कोई भी कॉफ़ी पाउडर ले सकते हो। यहाँ पे नेस्कैफे का मैंने कॉफ़ी पाउडर लिया है। फिर अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। यहाँ पे आपको वेनिला एसेंस भी देना है, ये ऑप्शनल है, वेनिला एसेंस फ्लेवर के लिए होता है। Then अभी मैंने इसमें यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर डाला है। आप पहले भी डाल के मिक्स कर सकते हो, पहले मैंने नहीं डाला था तो अभी मैं कॉफ़ी पाउडर डाल दिया है। Then इससे क्या अच्छा टेक्सचर मिलेगा। Then अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। Then आपको कोई भी टिन लेना है, cake टिन ले सकते हो या कोई और टिन ले सकते हो, लेकिन आपको इसमें अच्छे से ऑयल ग्रीस करना है। ग्रीस करने के बाद आपको अच्छे से मीन्स सारे कॉर्नर पे नीचे एंड साइड्स में आपको अच्छे से ऑयल ग्रीस करना है। ग्रीस करने के बाद आपको जो मैदा आपने लिया था इसमें से थोड़ा मैदा फ्लोर आपको इसमें डालना है और अच्छे से सब मीन्स फैला देना है। यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऐसा। एंड then आपने जो बैटर डाला था वो इसमें इस टिन में आपको ट्रांसफ़र कर लेना है। ये बैटर थोड़ा क्या थिक बन गया है, आप थोड़ा सा थिकनेस इतना नहीं लेना। नाउ आपको इसको cake को मैक्सिमम 45 मिनट्स आपको इसको कढ़ाई के अंदर आपको स्टैंड रख के आपको इसको कुक करना है। Then ये कुक हो गया है, बहुत अच्छे से कुक हो गया है। Then ये शुगर सिरप लेना है आपको। शुगर सिरप में खाली आपको शुगर वाटर में डिसॉल्व करना है। Then वो अप्लाई कर देना है cake पे अच्छे से। इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा आपको टेस्ट देखने को मिलेगा एंड मीठा भी होगा। तो इसको बीच में से काट के हमने इसमें शुगर सिरप लगा दे रहे हैं अच्छे से।
आपको अगर कोई और रिक्वेस्ट है तो आप मेरे को प्लीज़ कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। एंड then इसमें आपको शुगर स्टफिंग करनी है, मीन्स ऐसे शुगर पाउडर जो है उसके ऊपर शुगर स्टफिंग करनी है आपको। एंड then इसको आपको अच्छे से व्हिप क्रीम लगाकर आप अच्छे से कोई भी गार्निश कर सकते हो या ऊपर से चॉकलेट डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे टूटी फ्रूटी डाला है ना, इसके ऊपर फिर से वही शुगर स्टफिंग कर रहे हैं। आपको अगर व्हिप क्रीम कैसे बनाए इसकी प्रोसेस चाहिए तो मैं नेक्स्ट video में अपलोड व्हिप क्रीम की प्रोसेस करने वाली हूँ। ये था last and final look of cake. Easy है, आप घर पे ट्राई भी कर सकते हो एंड cake बहुत ही अच्छा बना है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में।